सो now IRFC limited अब देखें यहाँ पर भयानक तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। लगभग आज का और कल का अगर हम जोड़ें तो 17 से 18 परसेंट का यहाँ पर आपको मोटा मोटा रिटर्न मिल गया है। और ये स्टॉक के अंदर एक अचानक से इतनी बड़ी रैली कैसे बन गई, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या यहाँ से डबल होने की तैयारी है आईआरएफसी की? क्या रिटेल इन्वेस्टर्स को अभी तुरंत इस स्टॉक को खरीद लेना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए? तो अभी अगर आईआरएफसी का चार्ट को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मई, मिड मई के आसपास का अगर आप देखें, मिड मई से और अगस्त स्टार्टिंग, सॉरी यहाँ पर जुलाई के लास्ट तक का अगर आप देखेंगे तो एक एक आपके सामने एक रेंज में ये बनते हुए दिखाई दे रहा है ये चार्ट। और ये स्टॉक का प्राइसेस जो है ना वो एक रेंज में बिल्कुल बने हुए थे, इकतीस रुपए से चौंतीस रुपए की रेंज में। इन्होंने एक दो महीने यहाँ पर इस स्टॉक ने काट दिया। सडनली यहाँ पर आपको ब्रेकआउट मिलता है चौंतीस रुपए पर और वहां पर भी आपको थोड़ा सा थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पर आती है, लेकिन आपको 34 के नीचे जाना नहीं हुआ और सडनली आपको यहाँ पर कल के दिन ब्रेकआउट मिला और एक ब्रेकआउट साढ़े आठ परसेंट का स्टॉक के अंदर बहुत ही भयंकर उछाल लेके आया। ऊपर से यहाँ पर आपका जो एक रेजिस्टेंस लेवल बन गया था 37.80 के आसपास का, 37.70 के आसपास का, वो भी ब्रीच कर दिया। और आज हमें देखिए एक नए हाइज हमको इस स्टॉक के अंदर नजर आ रहे हैं। तो क्या ये दो गुना होने वाला है? देखिए स्टॉक के प्राइसेस से आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा कंपैरिजन करेंगे इसके जैसी कंपनियों से तो फिर आपको समझ में आएगा कि वैल्यूएशंस कहां पर है, क्या यहां से सडन वैल्यूएशंस के अंदर एक जंप हमको देखने को मिलेगा जिसकी वजह से यहाँ पर स्टॉक के प्राइसेस जो है ना वो बढ़ने लगेंगे। तो अभी मार्केट कैप है इस कंपनी का 53,319 करोड़ का। इसने आईआरसीटीसी को बीट कर दिया है आईआरएफसी ने। यहाँ पर मार्केट कैप या कहें वैल्यूएशंस के हिसाब से अगर आप देखें तो आईआरसीटीसी को बीट कर दिया है आईआरएफसी ने इस वक्त। लेकिन इसके जैसे जो फाइनेंस टर्म लेंडिंग जो है ना वो कंपनीज किस पोजीशन पर हैं ये अभी हम देखेंगे। तो अभी अगर स्टॉक का पी रेशियो देखें तो 8.41 पर क्लॉक कर रहा है इस वक्त। अगर आपका इंडस्ट्री देखें तो 5.40 पर है। अगर आप यहाँ पर डिफरेंस देखेंगे तो हमारा पी रेशियो इंडस्ट्री पी के एबव निकल चुका है, जिसका मतलब ये है कि वैल्यूएशंस जो है वो हाई यहाँ पर हो चुकी है। अब ये वैल्यूएशंस यहाँ पर ना जस्टिफाई कैसे करेंगी स्टॉक के प्राइसेस को कि ये ऊपर ही रहें। तो मेरे पास एक एग्जाम्पल है RVNL, rail Vikas Nigam limited. ये भी रेलवे की एक कंपनी है, हालांकि दोनों के काम बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन रेलवे में सडनली जो तेजी हमको देखने को मिली है रेल सेक्टर के अंदर जो स्टॉक्स लिस्टेड हैं रेलवे से रिलेटेड, उन सब के अंदर एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिली थी। लेकिन आप देखें तो वो कंपनीज कहां पर है, आरवीएनएल।
अभी भी 18.41 के पी रेशियो पर है, इंडस्ट्री आपका 56.49 पर है। इसका मतलब ये है कि आरवीएनएल की वैल्यूएशन अपने इंडस्ट्री पीयर के कंपैरिजन सस्ती चल रही है। तो आरवीएनएल का जो तेजी है वो अभी और हो सकता है, लेकिन आईआरएफसी का यहाँ पर ना आपका जो इंडस्ट्री पी है उससे एबव यहाँ पर आपका पी रेशियो निकल चुका है, यानी कि महंगापन आ चुका है। तो आरवीएनएल में ये देखने को मिलता, ये एक एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको देखने को आपको दिखाया। अब आते हैं कंपैरिजन पर, तो आईआरएफसी रेलवे की कंपनी है, जैसा काम आईआरएफसी करती है वैसे ही पावर सेक्टर में आपका यहाँ पर पीएफसी लिमिटेड और आरईसी लिमिटेड, यानी कि यहाँ पर दोनों ही अगर आप कहें तो पीएसयू कंपनीज हैं। इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन भी आपका पीएसयू कंपनी है। अब इनके मार्केट कैप आप देखिए, आज यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है, 53,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, यानी कि आरईसी के हम बिल्कुल बराबर पहुंच चुके हैं। पीएफसी का 68,998 करोड़ का मार्केट कैप है। इसका मतलब है आपका आईआरएफसी का जो मार्केट कैप है वो इन दोनों कंपनी के कंपैरिजन पीछे है, थोड़ा सा और कैचअप हो सकता है। अब आते हैं नेट सेल्स पर, तो पीएफसी की नेट सेल्स है यहाँ पर है आपका छिहत्तर हजार छह सौ साठ करोड़ रुपए। अभी 2023 का अपडेट भी नहीं हुआ, ये मैं 2022 मार्च के हिसाब से बता रहा हूँ, 2023 का अपडेट नहीं हुआ, थोड़ा सा कंपैरिजन में आसानी रहेगी, वो अभी अपडेट नहीं हुआ है यहाँ पर, लेकिन आप 2022 से ही समझ सकते हैं। आप यही देख लीजिए, अभी भी आईआरएफसी काफी पीछे नेट सेल में। तो पीएफसी की 2022 में नेट सेल थी छिहत्तर हजार छह सौ साठ करोड़, अभी बढ़ गई होगी 2023 में। REC limited 39,000 crore, Indian railway finance corporation 20,299 crore रुपए का नेट सेल थी। अभी यहाँ पर ऑलमोस्ट 26,000 करोड़ के आसपास की नेट सेल है 2023 मार्च के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो। तब भी अगर आप देखेंगे तो इनसे 2022 के नेट सेल से भी पीछे है। अब इनका पी रेशियो हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले प्रॉफिट देख लेते हैं। तो 2022 मार्च में आपका पीएफसी का अट्ठारह हजार सात सौ अड़सठ करोड़ का जो प्रॉफिट है वो आपको देखने को मिला था सालाना। 2023 में ये बढ़ गया होगा, ये 20,000 करोड़ के ऊपर निकल गया होगा। दो आपका आरएसी का 10,047 करोड़ का था, ये 10,000 के ऊपर निकल गया होगा प्रॉफिट। आईआरएफसी का आपका 6,090 करोड़, ये ऑलमोस्ट 7,000 करोड़ के आसपास का होगा प्रॉफिट। कुल मिलाकर यहाँ पर जो भी हो थोड़ी सी बढ़ोतरी होगी 2023 में, राइट। हमें 2022 के आंकड़ों से ही समझ में आ रहा है, थोड़ा सा कंपैरिजन में आसानी था, इसीलिए मैंने आपका आपके सामने ये कंपनी के रखे, अदरवाइज लिखना पड़ता। और अब आ जाते हैं यहाँ पर पी रेशियो, जो कि हमें समझ में आ रहा है कि वैल्यूएशंस महंगी है या कम है। पीएफसी का पी रेशियो 4.34 है, ये आपका 2023 मार्च के हिसाब से। 2023 जून के हिसाब से आरईसी का पी रेशियो 4.58 है। 2023 मार्च के हिसाब से 7.88 है, अभी आपका पी रेशियो बढ़ चुका है। सो that यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको समझना चाहिए कि इन दोनों कंपनियों का जो कि पावर सेक्टर में है, पीएसयू कंपनीज है, दोनों का काम सिमिलर है, इनका अभी यही काम है। मोनोपोली आईआर IRFC को मिल रहा है। अगर हम देखें तो अभी यहाँ पर कुल मिलाकर यही समझ में आता है कि पीएसयू में अगर इस सेक्टर की बात करें फाइनेंस टर्म लेंडिंग में, तो फिर यहाँ पर आपके सामने IRFC इस वक्त काफ़ी महंगा हो चुका है कंपैरिजन टू REC limited और PFC। और ये दोनों ही कंपनियां डिविडेंड के मामले में बहुत ही भयानक अच्छा खासा डिविडेंड देती हैं, दस दस रुपए का डिविडेंड ये दे देती हैं। स्टॉक के प्राइसेस कम उछाल और गिरावट में रहते हैं, लेकिन जो डिविडेंड है उससे आपकी इतनी कमाई हो जाती है कि आपका सालाना जो रिटर्न बनता है चौबीस पर चौबीस परसेंट के आसपास, मोटा मोटा ये कंपनियां आराम से आपको कुछ नहीं करना है, ये कंपनियां निकाल कर दे देती हैं। और इनकी आज की आदत नहीं है, ये बहुत पुरानी आदत है। ये चौबीस परसेंट का जिसे रिटर्न चाहिए होता है ना कंपाउंडिंग में, वो ये कंपनियां निकाल के देती हैं, चाहे भले वो डिविडेंड से दें या फिर स्टॉक के प्राइसेस दें। अब दोनों ही अगर दे चलते हैं तो फिर तो और भी ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन मोटा मोटा बीस से चौबीस परसेंट के आसपास का रिटर्न इन दोनों कंपनी से मिल जाता है। मेरा भी यही शुरू से कहना है, मैंने आपसे कहा था पचास रुपये बहुत बड़ा यहाँ पर ना प्राइस रहेगा IRFC के लिए। IRFC के अंदर पचास रुपये तक आप लेकर चल सकते हैं इसकी ऊंचाइयाँ, उसके ऊपर निकला तो बहुत महंगा हो जाएगा, अभी भी बहुत महंगा है। पचास के ऊपर इसका मार्केट कैप बहुत ज़्यादा हो गया और मोनोपोली आपकी है IRFC की, ज़रा ये समझिएगा, मोनोपोली के बिहाफ पर आपको तेईस हज़ार आठ सौ इक्यानवे करोड़ दिखाई दे रहे हैं। अदरवाइज अगर यहाँ पर और बैंकिंग यहाँ पर आ जाते ना लोन देने के लिए इंडियन रेलवेज में, तो फिर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा जो कंपटीशन है वो काफ़ी टफ हो जाता। अब सारे कॉन्ट्रैक्ट इनको ही मिल रहे हैं, नेट सेल तो इनकी बढ़नी है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी कि वैल्यूएशंस जो है वो रॉक स्काई रॉकेट हो जाए। आपने देखा IRCTC में कैसे रुकावट आ गई, तो वो आप देखें यहाँ पर। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई नई खरीदारी आपको करना चाहिए, जो कि मैंने बहुत पहले ही आपसे कह दिया था फिफ्टी का लेवल, यहाँ से डबल होने का तो पता ही नहीं, उसको आप साइड में रख दीजिए, डबल होगा होता रहेगा, चालीस का अस्सी हो जाए कुछ नहीं पता, लेकिन वैल्यूएशन वाइज इतना महंगा हो जाएगा, इतना महंगा हो जाएगा कि वो वैल्यूएशन जस्टिफाई नहीं करेंगी। तो मुझे नहीं लगता कि ये नए निवेशकों को ये रिस्क लेना चाहिए। नए निवेशक IRFC से अब दूर रहना स्टार्ट करें, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये जगह खरीदारी की नहीं है। ठीक है, ये आप समझिए, आपका पी रेशियो डबल हो चुका है। आप कहाँ पर जाना चाहते हैं, कहाँ पर पी रेशियो देख रहे हैं, बीस पर फिफ्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप बहुत ज़्यादा हो जाता है, सस्टेन नहीं कर पाया था IRCTC, आप ये समझिए, उसकी भी मोनोपोली है IRCTC की, तो आप ये समझिए मोनोपोली के नाम पर उसमें भी गेम बहुत चला, एक लाख करोड़ का मार्केट कैप हो गया था। देखा किस झटके में आपको 50% करेक्ट आपको देखते होते हुए दिखा IRCTC। तो आप इस बात को समझिए, इन चीज़ों से थोड़ा सा बचिए। एक और आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको दिखाता हूं कि क्या चल क्या रहा है इसके अंदर। आपके FIIs बिल्कुल यहां पर उतने ही बने हुए, कम और कर दिया है, पॉइंट जीरो वन परसेंट है, लेटेस्ट पैटर्न में कम कर दिया। डी I I देखिए लगातार कम कर रहे हैं, three point thirty nine percent से two point zero two percent पर ले आए हैं, क्योंकि ये एक डिविडेंड पर्पज स्टॉक है। कोई बहुत बड़ी तेजी यहाँ पर ना संभावना बहुत कम लगती है, नंबर ऑफ शेयर्स बहुत है। तो आप इस चीज़ को समझिए, बहुत बड़ा प्राइस, बहुत बड़ा कैचअप यहाँ पर ना बहुत ही मुश्किल जैसा लगता है यहाँ पर। तो भले ही यहाँ पर डबल क्यों ना हो जाए IRFC, लेकिन उसमें जो निवेशकों के लिए रिस्क रहेगा वो बहुत ज़्यादा रहेगा। अगर कोई इस रिस्क को अपने साथ रखना चाहता है तो फिर डेफिनेटली आप IRFC में निवेश कर सकते हैं। लेकिन जिन्हें रिस्क लेना पसंद नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा, वो उनके लिए IRFC नहीं है। आप ये समझिए, उनके लिए IRFC नहीं है। IRFC को खरीदने का टाइम था पच्चीस रुपये तीस रुपये के आसपास का, वो टाइम निकल चुका है। तो आप इस बात को यहाँ पर ना थोड़ा सा समझिए, काफ़ी बड़ा मार्केट कैप हो चुका है। प्राइस वाइज मत जाइए, प्राइस वाइज तो आपको छोटा दिखाई दे, चालीस रुपये है ही क्या एक्चुअल में। चालीस रुपये अगर पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार रुपये डालेंगे तो आराम से चार सौ पाँच सौ शेयर आ जाएंगे, जिससे कि हम अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। एक रुपये भी बढ़ेगा तो पाँच सौ रुपये जेब में आएगा, ठीक है, वो एक अलग बात है। लेकिन मार्केट कैप देखिए पचास हज़ार करोड़ के एबव निकल चुका है, तो वो आपको थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में चलना पड़ेगा। अगर किसी को यहाँ पर रिस्क लेना पसंद है देन आपके लिए IRFC है। यहाँ पर चार्ट पर क्या है, मैं ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी रुपीज़ ही यहाँ पर देख सकता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी रुपीज़, इससे ज़्यादा मैं नहीं देखूँगा, मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिस्क लगने लगा। तो यहाँ पर जो पुराने शेयर होल्डर्स हैं, यहाँ पर ज़रा आप देखिएगा, अगर आपने शेयर रखे हैं IRFC का और आपको मन मुताबिक प्रॉफिट हो रहा है तो फिर आप यहाँ पर थोड़ा सा नज़र रखिए, थोड़ा सा कॉशियस होकर चलिए। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे, जो भी मैंने डिटेल दी है उसको थोड़ा सा एनालाइज करिए, अपनी तरफ से भी एनालाइज करिए। ऐसा नहीं है कि मेरा एनालिसिस बहुत बेहतरीन है, नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। आप एनालाइज करेंगे थोड़ा सा चीज़ें आपको समझ में आएंगी। अगर इस एनालिसिस कुछ गलती भी है तो आप मुझसे कहिएगा कमेंट सेक्शन में कि मुझसे ये गलती हुई, मैं दोबारा यहाँ पर ना सुधारने की कोशिश करूँगा। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।